गुड इवनिंग, कैसे हो आप सभी और तैयारी कैसी हो रही है? फ्रेंड्स, आज का जो हमारा सेशन है वो भी बहुत बढ़िया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे, नए क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे और बिल्कुल हर एग्जाम पेपर, चाहे tgt Pgt हो, DSSSB हो, ltgrade, कोई भी एग्जाम आप देने जा रहे हैं तो बिल्कुल हेल्पफुल रहेगा वीडियो आपको, ठीक है। और पीजीटी tgt के लिए तो है ही बहुत बेमिसाल। तो चलिए देख लेते हैं क्या है आज के सेशन में। अगर पहली बार आप मेरे चैनल पे विजिट किया है आपने तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, लाइक शेयर वीडियो को ज़रूर करना है। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे क्या है। First question is the comedy of errors is an adaptation of a Latin comedy which is. जो कॉमेडी ऑफ एरर्स है विलियम शेक्सपियर का, वो एक एडेप्टेशन है एक लैटिन वर्क से, एक लैटिन कॉमेडी से, तो वो कौन सी है? तो ये हो जाएगा आपका डी ऑप्शन गाइस, ठीक है। Shakespeare's play Hamlet is influenced by, किससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड है जो टी एस इलियट के टी शेक्सपियर का जो हैमलेट है वो किससे बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस्ड है? तो ये आपका हो जाएगा बी ऑप्शन, यानी कि किड, ठीक है, किड, किड से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस है बिकॉज uh, कि किड का जो था, uh, जो थॉमस किड थे उनका एक योर हैमलेट नाम का वर्क था, तो ये आया था इनका 1594 में, तो एक्ट किया गया था इसको। तो इसमें जो है जो the Lord Admiral's Man and the Lord Chamberlain Man में, कहाँ पे? लॉर्ड एडमायरल्स मैन और लॉर्ड चैम्बरलेन मैन में, इन थिएटर्स में इसको किया गया था। तो इसी से इन्फ्लुएंस होकर के इन्होंने हैमलेट लिखा था। There is a special providence in the fall of sparrow, this line occurs in, ये तो बहुत फेमस लाइन है और बहुत ज़्यादा, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम लोगों को मेरे हिसाब से ये पता होगा ज़रूर। तो ये आपका बिल्कुल हो जाएगा गाइज हैमलेट, ए ऑप्शन पे ही हम लोग जाएंगे, ठीक है। चलिए fourth question is the rarer action is in virtue than in vengeance. तो ये वेजियंस, तो ये वेंजियंस, ओके, तो ये क्या हो जाएगा आपका, दिस लाइन ऑकर्स कहाँ पे आती है? The rarer action is in virtue than in vengeance. तो बिल्कुल ये, ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है और ये आपका सी ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि द टेम्पेस्ट की बात हो रही है, टेम्पेस्ट में ये लाइन आती है, है ना। और कहाँ पर आती है? एक्ट 5 सीन 1 में। कहाँ पे आती है? एक्ट 5 सीन 1 में। और जो स्पैरो वाली लाइन अभी मैंने बताई थी वो भी एक्ट, वो आती है एक्ट 5 सीन 2 में, हैमलेट में, ठीक है, एक्ट 5 सीन 2 में हैमलेट में। और ये जो लाइन है ये वेंजियंस वाली, ये आती है आपकी टेम्पेस्ट में एक्ट 5 सीन 1 में, ठीक है। The poem Mutability published in, Mutability शायद आपने कुछ लोगों ने पहले ही बार सुना हो, बट ये विलियम वर्ड्सवर्थ की पोएम है, बहुत बढ़िया। और ये कब पब्लिश हुई थी? ये आपकी हुई थी 1821 में। कब हुई थी? डी ऑप्शन, यानी कि 1821 में ये पब्लिश हुई थी। The sweetest thing that ever grew besides a human door, ये कहाँ की लाइन है गाइज और किसकी है ये बताना है आपको। तो the sweetest things that ever grew, ये हमारे जो विलियम वर्ड्सवर्थ हैं इन्हीं की लाइन है और ये टू लूसी पोएम से है, ठीक है, C option.
Wordsworth mentions about Burns and Chatterton in the poem. कौन सी पोएम के अंदर इन्होंने बर्न्स और चैटरटन को, अ, चैटरटन को जो है, अ, मेंशन किया हुआ है? रिजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस, इसका दूसरा जो टाइटल है वो लीच गैदरर भी है, तो ये बिल्कुल यही इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। रिजोल्यूशन और इंडिपेंडेंस में इन्होंने बर्न्स और चैटरटन को, अ, मेंशन किया है। Keats poetry was not imitated indeed of Shakespeare's but Shakespeareans, ठीक है, ये लाइन बतानी है। हुज कमेंट, किसकी कमेंट है ये कीट के लिए? T S Eliot, Matthew Arnold, John Milton या फिर पी बी शैली। तो बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है और बढ़िया लाइन है, तो ये आपकी बनती है, अ, मैथ्यू अर्नोल्ड ने ऐसा कहा था कीट्स के लिए, ठीक है। A poet is most unpoetical thing in existence. He has no identity. He has, uh, continually in for and filling some other body. तो ये किसने कहा था, ये लाइन बताना है आपको। तो गाइज ये लाइन जॉन कीट्स ने कही थी, सी ऑप्शन जॉन कीट्स ने। O poesy for thee I hold my pen that am not yet a glorious, uh, denizen of the wide heaven. बताइए गाइज ये कहाँ की लाइन है? ये भी बिल्कुल आपकी जॉन, अ, कीट्स की ही लाइन है, लेकिन ये थोड़ा आप कंफ्यूज हो सकते हैं, ये स्लीप और पोएट्री से है, ठीक है, स्लीप और पोएट्री से है। O poesy for thee I hold my pen that am not yet a glorious denizen of the wide heaven, ठीक है। Lamb began his career as a, Charles Lamb ने अपना कैरियर कहाँ से बिगिन किया था, किस रूप में उन्होंने शुरुआत की थी, क्या लिखना शुरू किया था उन्होंने स्टार्टिंग में? तो बिल्कुल ये एज अ पोएट इन्होंने जो है अपना, अ, लिखनी, लिखना जो है शुरू किया था। Lamb's prose work a tale of Rosamund, ये, ये टेल होना चाहिए, टेक नहीं, और ये यहाँ पे ये यू होना चाहिए ओ की जगह पे, ठीक है। Lamb's prose work a tale of Rosamund Grey and old blind Margaret, जो कि 1797 में आए थे, दोनों ही वर्क ये क्या हैं, क्या नॉवल हैं, ऐसे हैं, ट्रैक्ट हैं या फिर कोई शॉर्ट स्टोरी है? तो ये दोनों ही नॉवल जो हैं गाइज ऐसे हैं, किसके, हाँ किसके एसेज हैं, ये आपके चार्ल्स लैम्ब के एसेज हैं, ठीक है, 1797 में। The mask of the seven deadly sins appears in, जो mask of seven deadly sin कहाँ पर अपीयर होता है? द फेयरी क्वीन में, हैमलेट में, अ, मैकबेथ या फिर टेम्पेस्ट। तो ये बहुत बढ़िया लाइन है ये भी, और बिल्कुल आप इसमें, अ, थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। The fairy queen by Edmund Spenser, ठीक है, स्पेंसर के जो fairy queen, sorry fairy queen नामक वर्क था उसी से जो है ये, अ, जो मास्क उसी में प्रेजेंट होता है, ठीक है। The muse of comedy, comedy की म्यूज़ किसे कहा जाता है? कॉमेडी की म्यूज़ थैला, क्लियो, कैलियोप या फिर यूरेनिया। तो ये बिल्कुल आपका हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी कि थाइला, ठीक है, थैलिया, थाइला नहीं। Who among the following is not a Roman satirist, इनमें से कौन से एक रोमन सेटायरिस्ट नहीं है? क्विंटिलियन, हॉरेस, जुवेनल या फिर एरिस्टोफेंस। तो एरिस्टोफेंस नहीं है गाइस रोमन, बाकी क्विंटिलियन, हॉरेस और जुवेनल जो है वो रोमन है।
एरिस्टोफेंस क्या है वैसे अगर आप बता पाएँ तो, अगर ये, अ, एरिस्टोफेंस हमारे नहीं हैं अगर ये, तो ये क्या है फिर? हम्म, ये कॉमिक प्लेराइट हैं और ये एंशिएंट एथेंस हैं, ठीक है, एथेंस। ओके, चलिए। The hundred years war was fought between England and, hundred year war जो चला था वो किस किस के बीच में हुआ था? तो हंड्रेड ईयर वॉर जो है मैं बता दूं आपको, वेस्टर्न यूरोप और, अ, बिटवीन हाउस ऑफ, अ, अ, प्लांटा, प्लांटेगनेट है ना, और cadet house, Plantagenet, uh, house of Plantagenet and its cadet house of Lancaster, ठीक है, दो लोगों के बीच में था। तो ये आपका थर्टीन थर्टी सेवन से लेके, मैं बता दूं आपको, हाँ थर्टीन थर्टी सेवन से लेकर के ये आपका चला था कहाँ तक, आई थिंक फोर्टीन फिफ्टी थ्री है, फोर्टीन फिफ्टी थ्री तक, थर्टीन थर्टी सेवन से लेके फोर्टीन फोर्टी थ्री तक, फिफ्टी थ्री तक जो है ये इनका चला था। इसमें दो घराने थे, हाउस ऑफ, अ, पेंटा, पेंट, प्लांटैगनेट और कैडेट हाउस ऑफ लैंकास्टर, ठीक है। तो ये इनका चला था गाइज दो घरानों के बीच में, तो इनको, इसको हंड्रेड ईयर वार कहा जाता है। और इसमें जो था फ्रांस था दूसरा, ठीक है, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में। He was ill dash a week and dash that week, that week he ate nothing. तो for ill for a week हो जाएगा, ड्यूरिंग दैट वीक, फॉर हो जाएगा, फ्रॉम टिल सिंस फॉर। कौन सा प्रीपोजिशन यहाँ पे आपकी सही बैठ रही हैं? तो अकॉर्डिंग टू मी बिल्कुल जो सही लग रही है मुझे, आई थिंक इसमें आपका होना चाहिए गाइज, ओके, मुझे तो ए ही लग रहा है इसमें ऑप्शन ना, हम्म, आपको हाँ ए लग रहा है बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे कहा जा रहा है कि ही वॉज इल, वो एक हफ्ते से बीमार है, for a week and during that week, और उस वीक के दौरान उसने कुछ भी नहीं खाया है, ठीक है। We were dash time for the train, तो on time, at time, in time या फिर ड्यूरिंग, हम ट्रेन के लिए सही समय पर थे। तो यहाँ क्या होना चाहिए? अ, तो ऑन टाइम होना चाहिए। ऑन टाइम होता है, अ, means at the correct agreed time, है ना। तो इसमें मेरे हिसाब से तो ये थोड़ा, अ, देन वन कौन सा यूज़ होना चाहिए इसमें, वैसे इन टाइम भी हो सकता है, early enough for something for do to something, है ना। तो थोड़ा सा इसमें, इसमें तो गाइज, अ, हो सकते हैं, इन भी हो सकता है, ऑन भी हो सकता है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, चलिए आप देख लेना इसमें। Okay, it is not wise to have a meal and bath immediately after, afterward, since या फिर ड्यूरिंग। तो इसमें बिल्कुल आपका क्या हो जाएगा, यस, इसमें आपका होना चाहिए बी, यानी कि आफ्टरवर्ड्स, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि मेल के बाद और बिल्कुल बाथ इमीडिएटली आप नहाएं, ठीक है।
He is like my father, तो लाइक यहाँ पे क्या है, प्रीपोजिशन से बिल्कुल ये है ना। We divided the property several parts, guys property को बांटा जा रहा है, किसी के बीच में नहीं बांटा जा रहा है, प्रॉपर्टी को बांटा जा रहा है। अगर आप बीच में बांटा जाता तो अमंग हो सकता था, लेकिन यहाँ पर जो बांटा जा रहा है प्रॉपर्टी को, तो प्रॉपर्टी को अगर बांटते हैं तो इनटू होता है ऑलवेज। लास्ट क्वेश्चन है, I your behaviour, uh, does not admit. I, I का क्या मतलब है यार, ये आई का कोई सेंस नहीं है यहाँ, है ना। Your behaviour, your behaviour does not admit dash and any excuses, किसी भी एक्स बहाने से तुम्हारा जो बिहेवियर है उसको एडमिट नहीं किया जा सकता। तो ये इसमें बताना है आपको क्या होना चाहिए, इन एनी एक्सक्यूजेज या फिर ऑफ एनी एक्सक्यूजेज। तो एडमिट ऑफ होना चाहिए मेरे हिसाब से यहाँ पे, है ना, एडमिट ऑफ एनी एक्सक्यूजेज। तो गाइज़ ये थे आज के क्वेश्चन हमारे, आई होप आपको अच्छे लगे होंगे। चलिए नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलती हूँ आपसे, तब तक के लिए लाइक शेयर वीडियो को कर दीजिएगा और पढ़ते रहिएगा अच्छे से। Okay, bye bye, take care guys.